स्वागच्छ आम्रो चैनल नेपाल ओनलाइन इस्कूल मा आज़च्छ आमी एन अबी केमेश्ट्री क्लास टूवल को हालो अलकेंज एन हालो एरिंज बन्ने चैप्टर पर देशुम् रयो चैए आमरो विडियो नमर 5 हो यो बन्द अगारी आमले चारोडा विडियो कम्प्लीट गरी शक्या चुँ यही नामले तिमेरोले आमरो चैनल मा सर्च गरना सकनूंछ नेपाल ओनलाइन इस्कूल आमरो यूट्यूब चैनल मा रयो बन्द पथारीको पार्ट मा चैए आ रूल अनुसार मेजर अथा मायनर प्रोडक्ट बनायो चैनल मारो निकभ गरनागव चैनल मार्णीस रूल जुन्छ यूटूड मेकानीजम म्यकानीजम बड़भ प्फलो गर्छ तो फ्रापनी माले भन्या थे आवचे हामी मार्णीको प्थ रूल जुन्छ यूँड मेका सब्सक्रनेक्बांक्नेकीजम के वलत देड़ाまり आई-एकम्तिवी यो में चाश्oid ऑध छैका मारम मेक नेकानिजम म HASा करते नो cocktail में खेली अवां म काका ल हुआ डेक्वी यो ठेसे इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रियाक्शन मेकानिजम यो मेकानिजम बरक्ये होंच तो यो मार्को निकप्स रूल मा जुन हामी यो मेजर प्रोड़क्ट बनाऊचुम एक्चुल प्रोड़क्ट बनाऊचुम मेजर प्रोड़क्ट बनाले बुजिन चा तो प्रोड़क्ट जुन चाहिं लार्ज क्वाइंटिटी मा लार्ज एमाउन्ट मा रियाक्शन मिक्श्चर मा फर्म बाआ जा सो इसका के important points हरो आमी बंचुम यो चाहिं important points regarding मारको निकप्स rule लाओनाक लागी important points के आमी लेखना सक्सुम्ता यो कफ्तो खालको alkyne मा applicable उन्छा अन्सिमेट्रिकल alkyne अपलिकेबल वन्ली फोर अन्सिमेट्रिकल alkyne अल्कीन बंदेश्व इसका मतलब कार्बन कार्बन को बीच मा डबल बंद होनु पड़े हो त्यां अब अन्सिमेट्रिकल alkyne को इकजाम्पल लेखना सक्नूंछा CH3 याँचै CH याँचै डबल बंद दिनुष अन्नि याँचै H अन्नि याँचै फेरी CH2 दिनुष यो पणि अन्सिमेट्रिकल alkyne कीन यो डबल बंद को एक्रास यो दुटे गुरूप के साता फराक फराक छा अन्सिमेट्रिकल alkyne अरको एकजाम्पल बंद लेखना CH3 CH2 CH double bond CH2 यो पणि यो अन्सिमेट्रिकल alkyne यो डबल बंद को आगारी यो दुटे compound के साता फराक छा तो ये द्वीटेकेव रूल तो, एश्थो खालको अलकीन मा स्युत्ति हpciónतो मारको निकप्स रूल ठी अपलाई गरचू सिम् landmark अलकीन मा ये रूल ठी अपलाई गरना मिलेख देन्हां किनेकि सैम्प्रोडक्ट आउंच्ट ये खालको वीडियोमा मैं बताई सक्याओ त्यों कुड़ा आरू, सेम प्रोडक्ट आउंच, त्यसे लेकुने रूल को त्या आवशक्ता पर देने, आनि योजे कस्तो खाल को हुँँँद्ध, यो एडिसन रियाक्शन को बेला आज हुँँच, जब हामें हाइड्रोजन हेलाइट लाइड एडिसन गर्चूं को संगत हाइड्रोजन हेलाइट को जब हामें एडिसन गरिडाहांच, हाम्रो अलकीन में त्यत्ती बेला आजे, यो मारकोनिक अप्स रूल हामें लेलाउन पर ने हुँँच, त्यस रूल इज यूजट भननना सक्छों, अध्वा धीस रूल इज एपलाइड भननना सक्छों, और एडीशन औफ, के एडीशन गर नुं परो? HX HX बनेगो क्यो? halogen acid होयो HX बनेगो halogen acid, HCl, HBr तो खालगो During the addition of HX, halogen acid to the alken Alken मा जावा हमी यो करचुह तेते बेलाच भा में हमलिए यो rule लाँनु परनेजा आपए आरूम, एसमा, यो मारकोनिक पस रूल अनुसार चैंक के भईरा थे हो बने, एसमे योड़ा एगजाम्पल लें, मारकोनिक पस रूल अनुसार के भईरा थे हो बने, मैं ले यो कमपाउंड लिये, यो मेरो प्रोपीनो, एसमा, मैं ले, HBR, आड गर देछू, एडिशन रियाक्शन गरना खोजीरा आछु तरा कुने पनी मैले अरु केई मैले रियाजेंट हरु पेरोक्साइड हरु मैले केई हाल्या छाई न आनि के बाई दिन छा ता मार्को निकप्स रूल ले के बन छा बने हाइड्रोजन त्यो कार्बन नेरी जान छा जो संग अल्डेरी ने बड़ी कार्बन त्यों चो यो डवल बना को एक्रोस मा हर नू पर्यो डवल बना को एक्रोस मा यो गुरूप मा हर नूश हाइड्रोजन बड़ी छो हाइड्रोजन यो fluids यो चाएड्रोजन चाईज हानी ता kड़ को अनु wsp सब्सक्राइबु से एलेक्ट्रोफिल्स में सब्सक्राइबू आपको लेक्ष सुन्हों था है the 192 ब्रोड़क्टिनल नहें मी प्रोड़क्ट धिरां सब्सेम सब्सेथ दरी दिपतीनल थेरी क braceletbook है CS and pros अंनि यांगानल्न अटी यांगानल यांगानल रधानल्स अनल्स एल्लस अपनी यांगार यांगानलो भीपरन्स इसको नाम चे जो था 2-bromopropane इसको नाम के हो 2-bromopropane 2-bromopropane यह 2-bromopropane जुन छा यह चे आमरो major product होन छा according to the Marconic Apsule major product अथवा यह एला actual product नी भनना सक्छो यह आमरो जुन बड़ी amount मा फर्म भावन छा यह चे आमरो 2-bromopropane चे major product भाव हर यह चे minor product पनी बनछ जस्ट आपोजीट यहाचे minor product नी बनछ जस्ट पोजीशन फ्लिप गर धिनूँュ अपोजीट अपोजीट गर धिनूब चीएस 3 या अगी ब्यार थियो बाने यह हाईड्रोजण एटाच गर धिनूँश और अगी याँ hydrogen एटाज थियो वाने याँ BR एटाज गरनूँश अब इसको नेमिंग गरने बेला तो नेमिंग जो दे शोफ्टी च्वेंड बड़ा श्टार्ट होंच तो इसको नाम के बायो वन ब्रोमो प्रोपेन इसको नाम बायो सो हामी यो क्ये बनाई राचुम तो टू ब्रोमो प्रोपेन वन ब्रोमो प्रोपेन यो क्ये होता अलकाइल हलाइट हो हालो अलकेन हो यो हालो अलकेन आमी क्ये बड़ा बनाई राचुम तो अलकीन बड़ा बनाई राचुम हालोजन एसीड गो एडिशन रियाक्शन गरे रहा चो योजुन रियाक्शन मेकानिज़म हो योजुन यो आमीले बहन देचु मेजर प्रोड़क्ट आथ पा एक्च्छल प्रोड़क्ट चुन आमीले डिटर्माइन गरी हाइड्रोजन चाएं त्यो कार्बन संगा जान्छा त्यो डबल बोन्डेट कार्बन संगा जान्छा जो संगा पैला ने बड़ी हाइड्रोजन थियो हालोजन ग्रूप त्यो डबल बोन्डेट कार्बन संगा जान्छा जो संगा थोरे हाइड्रोजन गुरूप थियो यहला चे आमी मार्कोनी कॉप्स रूल भन्चूं अब यो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रियाक्शन बड़ा प्रोसीड उन्चा कसरी उन्चा अब इसको स्वाट मा आमी यहां मेकानिजम अलिकती हेरू इसको मेकानिजम हेरू यहां चे क्ये बाइदीन छा बने हमले रियाजेंट्चें क्ये लेक हो बने हमरो रियाजेंट्चें क्ये हो CS3, CH, double bond, CS2 यो चे प्रोपीन हमले लेको र योटा हालो एसिट्च लिन्नू परो अब एसको रियाक्शन गरूम यहां क्ये होंचा यहां हेरनोस यो हालो लिसिट्च लिन्ने बेल हमा यो हाइद्रोजन बन्दाता हालो गुरूप हालो गुरूप क्योंच तो इलेक्ट्रो निगेटिविटी बढ़ी होंचा चो यो बोन जुनचा हमरो यो हाइद्रोजन को कमपेरिजन मा धेरे बढ़ी छा यहां क्ये बढ़ी दिन्चा यहां क्ये गर दिन्चा था ब्रेक बाए रहा यो हेट्रोलाइटिकाली ब्रेक होंचा हेट्रोलाइटिकाली ब्रेक होंचा यो हेट्रोलाइटिकाली ब्रेक बाए रहा दुइटे इलेक्ट्रोन लियर यो गई दिन्चा याँचे के हुँछा ता radical को formation हुँछा H plus रख x minus हुँछ यो x minus मा जे नि हुणा सक्षा Cl minus हुणा सक्षा Br minus हुणा सक्षा I minus हुणा सक्षा चो में यड़ा general equation यड़ा general format कीटियेट कर दे छुए यड़ा यो hx मा यो बाए आब जुन यो हाम्रों जुन यो h plus छा एसको size के हुँँछ small हुँछ size small हुँछ और यो highly unstable हुँछ size पनी small हुँछ highly unstable हुँछ highly unstable भाईचागे पाच यो के बईदीन छा reactive बईदीन छा h plus so x- बन्दा बड़ी reactive चाए यो हुँछ h plus x- जुन हाम्रों हालो पार्ट बन्या चा यो c l माइनस हुणा सक्छा b r माइनस हुणा सक्छा i माइनस हुणा सक्छा यो बन्दा चे यो क्या हुँछ तो बड़ी reactive हुँछ तेसे ले अब रियाक्टी बहिशागे पाच यो positive charge एस्पेसिस हो electron deficient compound हो पोजेटिव चार्ज बगो कारण ले गर दाखेरी तो यो electrophile electrophile अनुसार यो bf गरना था चे electrophile बनेगो positive charge भुणू परो अथवा electron deficient एस्पेसिस हुणू परो तेला हामी electrophile बन्दा यो electrophile चाहिं electrophile लाई electron loving बनी बन्दा file means love electrophile means electrophiles are those as species electrophiles are those species which love electron or electrophiles are electron loving species electron लाई कले love गरूँ जो शोंगेशा चार्ज फशाई ना electron deficient ठेले चाहिं किये गर चाधा demokrat rich. पैसा लाई कले लब गरूँ जो संगेशा चाहिं ना तेले laugh गर आतपा जो जो गरिब शाँ, जो साँ पैसा छाइना, त्यो धनी बनन खोच्छ, त्यो पैसा लाइ मन पढ़ाऊ छो, त्यो अनुसार यो इलेक्टरो फाइल जुनच, यो चैं हैं इलेक्ट्रोन लविंग बिंग इसपेसी चो, किने बने एसमा इलेक्ट्रोन को डेफिसियंट हुन्च, यो electron deficient compound हो रहा यो highly reactive होंच जो यो इलेक्ट्रोफाइल को रूप मा काम गर जो अब चाहिए क्ये बहिदीन चावाने माथी जुनत पाइं अलकीन मोलीक्यून लिनुबाँच यो अलकीन मोलीक्यून मा दुईटा situation possible जो याँ हेर नुच्ता यो बउन्ड जुन च येदी एथा तिरणी सीप्ट गरना च किना यह बउन्ड ये यो बउन्ड ले आमी उता तिर शीप्ट गर चूं प्रोड़क्ट्ट बनाउनूं कस्तो कस्तो प्रोड़क्ट बँच याँ CS3 बन छो, CH बन छो, बोंड एथा तीरा shift बा छो, तेसलिए या माइनस चार्ज एपियर उन छो, योटा बोंड पहला देखिने छो, यो CS2 यहाँ प्लस चार्ज एपियर बार, ठेक छो अब यो बोंड ले ताब एथा पटी शिफ्ट गरेड़ा ब्रेक गरना सकनून छो, एथा पटी यदि shift गरेड़ा ब्रेक गरनून छो बने, ताब एको result एश्तो खालको बन छो, CS3, CS, एथा पटी चाए प्लस चार्ज आउँछ, एथा पटी चाए प्लस चार्ज आउँछ, जुँटे मोलिक्यूल माँ एटाग गरेड़ा खोचुम्, एथा पटी एटाग गरूं, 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 एथा प्लस एटाग गरूं, एथा पटी एटाग गरूं, एथ एलेक्टवन को kł啦वड चाह ुgia , हो जोड हा , फोजेटिफ चाहट, हो चाह , बुजयाँ हो तहिआ है है। एलेक्टवन को dh 0000प्लावड चाह, चाह ,ए पफ़्ड environment setting, यह कुन ठाव मा ए-क्डावड बड़ी चाह . पौजेटिव चार्चर्च बने बुरूजब तिया एलेक्टरन को डिफीजिएंशी ची चा डिफीजिएंट आटम हो जा एलेक्टरन को कमी अब है एच प्लस एलेक्टरफाइलो युँच है ठाव मा ए टाक़्च जुन धाव मा चाएं इलेक्ट्रन को क्लाउड बड़ी जा यहां H प्लस एटाक गरदा खेरी आमरो प्रोड़क्ट कस्तो खालको बनने बाई यहां H प्लस एटाक्ट गरदा खेरी CH3, CH यह चाएं आमरो H प्लस आई रहें यहां बोंड बनाई हैं H प्लस एटाक गरएं बने कफ़्तो खालको बनाई स्पेसिस बनाई CH3 CH प्लस यहां चाएं यह निगेटिव पार्ट माँ एटाक गरेर यह निगेटिव पार्ट माँ एटाक गरेर श्री अगी यहां हिएं प्लस एटाक गरेर यहां चाहीं CH3 बनाई यहां ब्लस आई दुएटाकी सिम गुति में यह कार्बोक्याटाइन हेटना सक्छू यह प्लस चार्ज उन फर्म बाच्च यह टू डिगडी कार्बन माँ फर्म बाच्च किना बने यो कार्बन चाइं दूइटा एक्स्ट्रा कार्बन संगा लिंक बहरा बस या चा तरह यो जुन प्लस चार्ज चार्ज यो वन डिगरी कार्बो केटायन मा फर्म बाज पिना बने दूइटा बने लिगरी कार्बो केटायन चैं वन डिगरी काร्बो केटायन बन रिखायाक मा इस Tapi किना बहर बहरा बने या अवटा मात्र हे एलेक्ट्रोन रिलीजिं गुरूप गुरूप च यो ताइल गुरूप हो उन्ये पनी तै गुरूप Peterson electricity गुरूप पोजेटीप सेंटर्ड कार्बन लाइए iL picks गुरूप ईताइल गुरूप गुरूप मिठायल गुरूप इंडुक्टिव इफेक्ट बरागे यहले इलेक्टरन सप्लाई गरी राज त्यू डिगडी कार्बोकेटाईन मां धू इताम मिठायल गुरूप ले इलेक्टरन रिलीज गरी राजा बने 1 degree carbocation जून एता पटी फ़म भाँ जो या छे एवटा मात्रे इथाईल गुरूपले electron रिलीज गरी राज़ा तेसे ले 2 degree carbocation is more stable than 1 degree carbocation यो छे आमरो major, यो छे more stable भाई कुण छे more stable भाई? यो 2 degree carbocation छे यो more stable भाई more stable भाई शके पछी योचे रियाक्स्तन मा छिट छिटे बने अग्दम है इजली फ़र्म होगा योचे एमांट मा फ़र्म होगा योचे लेस एस्टेवल भाई जा किने की योँ वनडिगडी कार्बोकेटाय नो योँ लेस एमांट मा फ़र्म होगा आपर जुन चाए जो चैने मोर एस्टेबल छा त्यो चैने मेजर प्रोडक्ट दीने बाँ त्यो चैने बडी अमाउंट मा बनने बाँ सो जुन योजुन हम्रो याँ CH-3 एसको माथी जुन यो पोजेटीब चार्ज थियो आब चैने माथी जुन X- तपाइले लेखने बाँ चैने यो X- जो चये गईडरतों क्यों दो बालतों के चाँड़ाद्याज, अब आटाको क्यों बालतों में गते सकने हैं एक तो खाल मजुना आमरू यो प्रोड़क्ट बन्यों CH3, CH अब यो X को X से ही लेख छुम है लेमों X, यो X भाई रहे एथा पटी CH3 योचे आमरू के बोता मेजर प्रोड़क्ट भाई योचे आमरू मेजर प्रोड़क्ट भाई यो X को ठामा ता पैं और प्रोड़ाइम के लिए डाइम के लिए स्क्रोडरिन और प्रॉड़ाइमeye मी 번ë SB, क्यारिफ और दीन इसलिए, वालिवा FEB environment치 चुमा। योजुन आमरो 1 डिग्री बन्याचा, CS3, CS2, CS3, CS2, CS3, CS2, मा यो लेख देछु, CS3, CS2, आनि CS2 को माथी पोजेटिव चार्ज, अब योजुन बन्याचा, 1 डिग्री कार्बोकेट आये नोयो, 1 डिग्री कार्बोकेट आयेनु, माथी बन्याथिव, द्विटाक के सामीड डिश, लिया थि, माथी 1 डिग्री कार्बोकेट आयेनु, यहापनी के हुँँछद, ति X- आयरेके गर्चे तो अटक गर्च, सो एक्स माइनस का गई रे अटाक गर छो पोजेटिव सेंटर मा यो कारबन में अटाक गर छो सो आमरो प्रोड़क्ट कस्तो फर्म बायोता CS3, CS2, CS2 अनि यहां चे योटा X गुरूप अटाच बायो यो चे आमरो माइनर प्रोड़क्ट बायो यो चे लेस एमाउंट माँ फर्म होन छो सो यही यो मेकानिजम और शुरू माँ चे यहां इलेक्ट्रो फाइल पनी अटाक गर देछ न्यूकलियो फाइल पनी अटाक गर देछ सो नेमिंग का सरी गरने शुरू माँ कले अटाक गर यो शुरू मा था H प्लस ले अटाग गरियो किना यो highly unstable species हो शुरू मा एसले अटाग गरियो यो चैनलो इलेक्ट्रोफाइलो र डबल बंड मा एडिशन भई राचा तेसे ले यो reaction mechanism ले हामी के बन्चुम्द इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रियाक्शन मेकानिजम यो mechanism को नाम के होदा इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रियाक्शन मेकानिजम तेसे ले Marko-Nikoff's rule मा इन Markov-Nikoff's rule कुन रियाक्शन हुंछ दा? इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रियाक्शन मेकानिजम हुंछ यो कुरा चैं याद राखनू पड़े। बुजण बहुए कुरा आरू? अब चैं एसमा आमी पेरोक्साइड इफेक्ट अथवा एंटी मार्कोनिक अप्स रूल हेर चुम कुन बेला चैं आमी एंटी मार्कोनिक अप्स रूल लगाँ चुम तो चैं अब आमी एसमा हेर चुम यदि यही रियाक्शन लाई अथवा एंटी मार्कोनिक अप्स रूल सबय मा हुँदे ना प्राए HBR लेश्चो गर चैं एंटी मार्कोनिक अप्स रूल HBR माचैं हामी एंटी मार्कोनिक अप्स रूल लगाँ चुम सो एंटी मार्कोनिक अप्स रूल माचाएं क्ये भई दिन छा बने सबैकुरा सेम्बो आमी एसमा पनी एडिशन अफ एडिशन अफ हालो एसिड्स के एडिशन गर्चुम अनसिमेट्रिकल अलकीन में गर्चुम तर एत्ती मात्रे छा इन प्रिजेंस अफ पेरोक्साइड यदि पेरोक्साइड को प्रिजेंस मा तपाई यो रियाक्शन इन केस अफ एच ब्यार्चंगा गराउन उन छा बने के भई दिन छा तो एसको मतला मारको निकप्स रूल को जस्ट अपोजीट भई राचा तेसेले एसको नावो एंटी मारको निकप्स रूल अब आमी एंटी मारको निकप्स रूल परचुम एंटी मारको निकप्स रूल अब आमी है जो एसको देरे नाम छा एलाई पेरोक्साइड इफेक्ट बनी बन छा एलाई पेरोक्साइड इफेक्ट बनी बन छा एसको अरुनी नाम छा एलाई खाराच इफेक्ट बनी बन छा खाराच, K-H-A-R-A-S-H खाराच नामको साइन्टिस्ट ले यो अब्जर्बेशन गरनो भातियो इन प्रिजेंच पेरोक्साइट तेसे ले एलाई खाराच ये स्पेलिंग ठीक छागी छाई ना K-H-A-R-A-S-H ठीक है होला खाराच इफेक्ट बन्छा ये स्पेलिंग अले ये ये मिश्टेक होना सक्छा मनी टीचर मनी मनी बिंग ने हो उता तीरा चाहिए देरे तो ध्यान न दिन वला राइटे स्पेलिंग लेखने वहला, लेखने वेलाम कोने वेलाली मिश्टेक हुन छा, त्यों ओके छा, शो एंटी मार्कोनिक अप्स रूल, पेरोक्साइड एफेक्ट अहलाने खाराच एफेक्ट बन्चुम, यो रूल ले के बन्चा था, इन प्रिजेंस पेरोक्साइड ज जोगर छा, जो generally HBR ले सोगर छा, जो this effect, this effect is shown by HBR, ह CL ले सोगर देने, HI ले सोगर देने, HBR ले मात्रे शोगर छा, यो पेकुलियर टाइप को एफेक्ट हो, जुन HBR को केस मा आमे मात्रें अबजर्ब करना सक्छा, अब में S मा चैंके बहिदीन छा बने, एसमा चे के बाई दिन छो बने मानुम एवटा आमी एक्जाम्पल लिम आमी एवटा एक्जाम्पल लिम सामी एवटा एसमा चे आमी लेक्षे गरिम बने CH3, single bond, CH double bond, CH2 यो एक्जाम्पल लिन्द बन्दा गारी मह यां एवटा कुडा लेखना बिर्षे छू योजुन रियाख्जन चा एंटी मारकोनिकाउप्स रूल और पेडोक्साइट एफक्ट अथवा खराच एफक्ट योजुन इफक्त बहीरा चा योग्ढ तंद मेकानिजम बरण प्रोसीट उचा ये क सिले स्वा दियो बने योँड छै फ्री रेडिकल एडिशन रियाक्शन म प्रोपिन लिए अब माँ एच बीयार एच माँ एड़ गरना सक्छू यो एच बीयार वड़क के निश्किन छता एच प्लस बीयार माइनस निश्किन छता यो सबे कुरा था चा तर एच अड़ी हुदाई यो ता आयंस बन्यों केट आयंस एन आयंस बन्यों तर एक्ट्वल रियाक्शन माँ जानने हुदाई यहां सबे यो सबे यो इस्टोरी अलिकति फरक चा किना कि यहां यो रियाक्शन सामी पेरोक्साइड को प्रिजेंच माँ गर देछूं यहां चा प्रिज प्रियाक्शन सबी काशन मेंस लेक्शन मेंस जाने हुदाम तरहा है एच मा चाहिए फ्री रेडिकल बन छा, शो एच री चाहिए न बुझनु होला, मा यू बुझनक लागी लेख छुँ तो मैंयरू मिस्टेक गरनू हुँँछ, चो चाया नुशार है, हुनना तो हुँँछ, हँँछ, HbR ला ये दिशोशेट गरने भिणे, HbR माइ यहांचेए S2O2 नी हुनना सक्षा hydrogen Paroxid बन्छो मेल आमि औरको आमर हुनना सक्षा Dibendoyal Paroxid हुनना सक्षा यह आमर पेरोक्साइड एरो Dibendoyal Paroxid अथवा तेमी यहां बुजनmpfen पर इसमाँ चे एंटी मार्कोनिकप्स रूल अथबा खराच रूल खराच एफेक्ट एपलिकेबल हुँँछा बने दा बुजनू पर्यों चो डाइबेंजवाइल परोक्साइट को यह दि एस टेक्चर बनाऊनू पर्यों आमी यह सरी बनाऊँछुम डाइबेंजवाइल परोक्साइट C6, H5, C double पोंडो अनि एला चे आमी परोक्साइट लिंकेज बन्चुम यह चे एस टो बायो फेड़ी यहां C6, H5 बायो अब डाइब अलकाइल परोक्साइट नी बनाऊना सकनूँछा डाइब अलकाइल परोक्साइट यह परोक्साइट लिंकेज को दोई तीरा अलकाइल ग्रूप लगाऊना सकनूँछा ठीक्चा यह चे आमरो परोक्साइट मेकेनिजम बर योचें फ्री रेडिकल बन छा यहां बर कस्तो खाल्गो गुरूप बन योता C6, H5, C double bond O और यां oxygen माथी योटा क्या आयो यो इलेक्ट्रोन आयो और इलेक्ट्रोन रो oxygen संग पहिला कत्योड़ा इलेक्ट्रोन थेयो दुईटा पियर इलेक्ट्रोन अल्डेडी पहिला ने प्रिजेंट थेयो तो खाल्गो मोलीक्वल योटा बन्यो अब यो अक्सिजन लाइनी याँ तर डबल बंड बनी सग्या चा तर याँ डबल बंड चाईन बने के बही दिन चा त अब यो याँ जुन चा हम रियो यो ठाम पणि होमलाइटिक कीली बेज उन चा अणि यो इलेक्ट्रोन अलेलीँचत रा यो इलेक्ट्रोन याँ जान चा रो होमलाइटिक कीली बेज भाई शाके पाछी बल्ला कार्बन डायोकसाइडले य Tutaj oxygen फहला कतियो रा इलेक्ट्रोन थीओ एवटा दूइटा तीनंटा सरी से हामरो यहाँ बड़ा carbon dioxide रिलीज हुनचा बड़ा carbon dioxide रिलीज भही शाके पची दूइटा चाइं C6H5 को free radical बनचा बड़ा carbon dioxide निस्की निश्की नचा सो दूइटा carbon dioxide को molecule बने निस्की नचा सो C6H5 ले आमी phenyl radical बना सक्छूं phenyl feriradical बना सक्छूं अब यो फिनाईली गुरूप ले चाई के गर छाता यो C6H5 ले अब यो ते योटा फ्री रेडिकल लो रमोले बना थे फ्री रेडिकल को प्रपाटी के उन्छा बने फ्री रेडिकल रियाक्शन मेकेनिजम पड़ाऊने बेला मो यो पोईंट अरू बना थे फ्री रेडिकल को कस्तो प्रपाटी उन्छा बने यो फ्री रेडिकल बनाऊना खोच्छा इन प्रिजेंच अब C6H5 फ्री रेडिकल यो जुन HBR मेले लेक हो माथी HBR जुन मेले यां ले आछू यो HBR में के गर छाता होमोलाइटिक किली बेज गराऊंछा फ्री रेडिकल को प्रपाटी उन्छा फ्री रेडिकल को प्रिजेंच माँ अरको न्यूट्रल मोलिक्यूल माँ होमोलाइटिक किली बेज गराऊंछा यो यो फ्री रेडिकल बनी शागे पाची यां के बन्यो यां बन्यो हाइड्रोजन को फ्री रेडिकल यहां लेख देचु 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 य यह र्याक्ष्यन महा, यह रियक्षन महा, यह पर्यummyन को परोक्षाइड की नियूद्धे कारणे, नहीं है परोक्षाइड спасибо कि अन्थीक में व्हेला, खंच परियू उगुदिध मुरुण्ग मुरुणिक में टीक हाने, चने सक्पारीक हा हो, каналरा वाल हरभ baptized है, pubam यहाँ पने आब दूइटा केस पोसीबल छह एडनूस। यहाँ चे के भई दिन छहाबने आम्रों कमपॉंड के हो CS3 C, CS, Douvell Bond, CH2। यहो हो आब यहां एडनूस दूइटा केस पोसीबल होंच। यह बोंड कता तीर शीप्ट गरने, के गरने? यो कदा थीरा यताच होंच, थिसमा डिपेंड होंच मानुम यो बोण्ड लाए मुयले एता पतीशीप्ट गरे यो बोण्ड लाए मुयले आब होमलाइटी किलिबेज उने फ्री रेडिकल को प्रिजें halten होमलाइटी किलिवेज वाय वाय बानुम एस्तो कालगो मेल इस टैक्चर बनाए CS3, CH यानि फरी रेडिकल छ़़़द इस्सील फिरी रेडिकल छ़़़़़द अब यो ब्रोमिन जुन छा यो ब्रोमिन जुन छा यो का एटाक गरना सक्छा तो यो जुन आमरो यो ब्रोमिन यो का एटाक गर छा तो यो ब्रोमिन यो जुन आमरो ब्रोमिन यहां पनी एटाक गरना सक्छा यहां पनी एटाक गरना सक्छा तो पुने एक ठामा एटाक गरू रहा हैं जल वह पनार कंश्च, पना चईह पनी आउत्सक्रप चाँ भाइ, पनार्टबॉब्राध पाल तरुक títuloöt, these are summonumin the generator, यो पनी एव टाँ FREE radical हो अब भननों सकुन बड़ी एस्टेबल छा तो माले FREE radical माम बनाते SECOND degree free radical is more sustainable तुआ यहाँ आरणनों SHYOND degree radical कती डिगरी कार्बन मा परजेंट छा SECOND O 우ar carbon मा परजेंट छा और यो FREE radical 1 degree carbon मा के छाता परजेंट छा तेसेले आमी के बनना सक्चुम, यो जुन बन्यों यो, यो 2nd degree free radical बन्याच, यो 2nd degree free radical बन्याच, यो चे मोर एस्टेबल होंच, 2nd degree free radical is more stable, like carbocatine, carbocatine मेले के बन्याच, 3rd degree is more stable than 2nd degree, and 2nd degree is more stable than 1 degree, So, in the same way, 3rd degree free radical is more stable than 2nd degree free radical, and 2nd degree free radical is more stable than 1st degree free radical. यो संतो खालको रडिकल हो? यो समसी जख्रीकल सब्सक्राइए जून जख सब्सक्राइए यहां बराचें मेजर प्रोड़क्ट आउँ छा जो चें मोर एस्टेबल छा त्यां बराचें मेजर प्रोड़क्ट आउँ छा रजुन चें लेस्टेबल छा यहां बराचें माईनर प्रोड़क्ट आउँ छा यहां बराचें माईनर प्रोड़क्ट आउँ छा अब यहां पनी के हुँँच दा, हाइडोजन को फ्री रेडिकल रा ब्रोमिन को फ्री रेडिकल बनचा, आप यह एच ले के गर छा था, अटाक गर छा, आप यह एच ले यह केस मा अटाक गर दा खे डिए हामरो प्रोड़क्ट बननेवो, CS3, CS3, CH अनि यहां H ले अटाक गड़ियो किने कि एसको माथी पहला फ्री रेडिकल थियो रह यहां चैने CS2, BR बन्यो योचे हामरो मेजर प्रोड़क्ट हो योचे हामरो मेजर प्रोड़क्ट हो रह एता पटी चैने के बन्यो दो येता पटी जुन ठाउमा यहां और फ्री रेडिकल था याँचे के गरूँस तका hydrogen एटाक गर्नुस हामरो प्रोड़क्ट के बन्यो CS3, CH, BR, CS3 ये प्रोड़क्ट बन्युस येता पटी चैने मेले के गरे तका यो hydrogen एटाक गर्णा हो येता पटी मेले इता बटी मेले हाइट्रोजन एटाक गड़े हो पहला चे दुटा बोंड थियो अने योटा हाइट्रोजन संग एला एनी तब मेले शरी लेखना सकनों ज़ CH3, CH, BR, CH3 योचे आमरो के बायोता माइनर प्रोड़क्ट बायो माइनर प्रोड़क्ट तेसे ले एन्टी मार्कोनिक अप्स रूल मा योचे मेजर प्रोड़क्ट बन्छ रा योचे माइनर प्रोड़क्ट बन्छ जुन चे जस्ट अपोजीट हो मार्कोनिक अप्स रूल बन्दा मार्कोनिक अप्स रूल अनुसार योचे मेजर थियो और यो चे माइनर थेओ तर एंटी मार्कोनिक अप्स रूल अनुसार जस्ट अपोजिट यां वह देगो छा यो प्राय परोक्साइड को प्रिजेंस मा यो आमी अब्जर्ब गरना सक्छूं परोक्साइड को प्रिजेंस मा एस्तो उन छा अब इसके मा योटा सिम्पल डाइगे यो तो मैले मेकानिजम पुझाए दिये इसो बुझदे राखनूस अजीलों छा पाछी अब एटनूस अब यह कुडाले मा लेख दीन छो फेडी अब जस्टे मा येले CS3CH double bond CS3CH double bond CH2 लिये आणि मा एसमा HBR add गर देछु अब दुई टा केस लिन छो मा एक चोटी मा पेरोक्साइड प्रिजेंट गर छु मतले पेरोक्साइड को प्रिजेंस मा यो काम गर देछु एसमा अब एक चोटी मा पेरोक्साइड एपसेंट गर छु एक्चोटी माँ पेरोक्साइड एपसेंट गर चुछुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु बड़ी हाइड्रोजन छा उता ची राचे हालाइड गुरूप्ट जता ती रा बड़ी यो एन्टी मार्कोनिक अप्सुरूल अनुसार चे आमी के बनचुम बने जता ती राचे जता ती राचे या पेरोक्साइड प्रजेंट गरे रेर दाचुम अब जस्ट अपोजीट हु एन्टी मार्कोनिक अप्स भायो कि भाय ना अब पेरोक्साइड एप्सेंट छा अब इसमा मार्कोनिक अप्स रूल लाउनु पड़े तो मार्कोनिक अप्स सबेला था चा जता ती रा बड़ी हाइड्रोजन छा उते ती रा हाइड्रोजन लाउने तो आमरो CS3, CS2, CS2 देने, CS3, CS, आनि याँ चाइं BR गुरूब एड़ूँच, आनि फेडी चाइं याँ के बनचा दा, CS3 बनचा, हेनुस मेले के गरे, मारको निकाप्स रूल लाओ देशु, यो डबल बंड को एक्रोस मा, यो कार्बन मा बड़ी हाइडूजन चा, इस मेले गुरूब एड़ाच गरेडी CS3 बनाए दिये, यो कार्बन मा बड़ी हाइडूजन चा, ते सेले एस मेले के गर देए ते बी आर एड़ाच गरेडी यो प्रोड़क्ट बनाए दिये, तर सेम अपोजीट भाद छा माथी, माथी चाइं के बाएडूजन चा, यो मारको निक लाए दिये, र जदा तिरा बरी हाइडरोजन चा, उधा तिरा मेले ब्रोमाइड गुरूप लाए दिये, चो यो एंटि मारको निक अप्स रूल बहाँ, यो जेनरली हामे, यो जेनरली हामे, यो जेनरली हामे, एच बी आर मा अबजर्ब गर्चूं, हC-L र एच आई मा य यो जेनरली हामे, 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 यो जेनरली ह अल्पोहल बरा हमी कसरी बनावनेतहां jede posture हमी हेड चुम जो अल्कायलिëlнев लाइट can be produced from alcohol in the following ways ये नमर्मा हमी हमीं प्रमेशको ये नमर्मा action with action with halogen acids halogen acids बरा action गरेड़ा मी कसरी बनावनेतःट त्यख़े आप हमी हमी action with halogen acids halogen acids ,"š금 sin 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 kin hbi h squir hsi hsi higun यो सब्यhe halogen acids ठीच, अब यो reaction कहरुआ चनल करें हमी hydrated, हमी पहला alcohol ow 걸 jakim लिंच ऊँँ यो r he doesngаков alkyl group all type alkyl group हो यो ch3 ch3 c2 h5 जे नियु न सक्छा, अलकाइल गुरूप हो यो, एसमा चे मोईले क्ये गरे बने, HX एट गरे, HX क्ये हो आमरो, हालोजन को एसीड हो, यहला हामी हालोजन एसीड बन्चुम्, साह마, जेनरल रूल लेखने बेला, अधसर चे हामी काटाळोड को रूप माधिध्न एजेन्ट ले युझ गर्चुम्, Dehydrating Agent Dehydrating Agent को रुप मा कुने यूज compound यूज गरखूम्ण as a catalyst Catalyst को रुप मा हमी Dehydrating Agent Dehydrating Agent को काम हो पानी नीकालने काम गरखा यले पानी एक्स्ट्राक्ट करखा Dehydrate गरखा molecular वला Dehydrating Agent हो यह सरी बाइचागे पचि आमरो प्रोडग्ट बंच आर एक्स बन छा रा वाटर निसकिन छा ये पानी निकाल लागे हामले डिहाइडरेटिंग एजेंट लेको ठीक चा अब याँचे के बहिदियो बने याँ एर नूस याँ बर याँचे ओ एच गुरूब गयो रा याँबर चे ओ एप गुरूब निसकियो याँबर चे एच अनि यो दूइटे मिले रा पानी बनायो रा याँचे आर छा रा याँचे एक्स था आर रा एक्स मिले रा आर एक्स बनायो ये शरी तपने याँद गरना सकनूँँचा सोट मा ठीक चा मेट दिन चुमा यो ठीक चा अब डिहाइडरेटिंग एजेंट को रूप मा ठावे के कुरा यूजगरना सकनूँचा था तो डिहाइडरेटिंग एजेंट को रूप मा ठावें जिंक कलोराइड यूजगरना सकनूँचा देहाइड्रेटिंग एजेंट को रूप मा तपाइं जिंक कलोराइट जेडेंग सील्टू यूजगरना सकनों जा आथवा कॉंक एस्ट एसोफोर सल्फियोडिक एसिद यूजगरना सकनों जा अनि एती एरेजमेंट हामीले मिलायर राख्यो बने अलकोल बरनी हामी अलकाइल हालाइड हो इसको नाम इसको नाम के हो अलकाइल हालाइड इसको नाम हो अलकाइल हालाइड आमी बना अनु चाह रीक соглас hasraitare of much type of substitution reaction ਸबੀ સ્યूસ્ટि વસ્ં વસ વસ્મ કિના સાફટिસ્ટिસ્જ્જ્ટિુસ્ળ઺ે વાય કિને આ મરો કિને आनि फाइनली चैने एक्स गुरूप अटाच छा एसको मतलब यो गुरूप पहला लीब गरनु परे और बल्ल यो एक्स यहां गरे अटाक गर छा येवटा गुरूप लीब गरी राच और अरको गुरूप तेसको पोजिशन मा सफ्टीचुईट बही राच तेसेले यो एक् किना एसमा चैने पहला हाइड्रोक्साइल गुरूप लीब गर छा आनि बल्ल तेसमा चैने बल्ल तेसमा चैने हालो गुरूप ले फेडिके गर छा ता अटाक गर छा तो पहला चैने हाइड्रोक्साइल गुरूप ओएच गुरूप लीब गरनु परे अलको अलको ओएच reactivity of different reactivity of different halogen acid share ने वाने सब बंदा बरी रियाक्टिब को उन्छा HI हुन्छा तेसपची हुन्छा HBR हुन्छा तेसपची हुन्छा HCl हुन्छा एस तो कीना हुन्छा कीना की why HI is more reactive because एसको bond dissociation energy के उन्छा एकदमे काम हुन्छा because एसको जुन bond dissociation एसको जुन bond dissociation energy हुन्छा यो lowest हुन्छा सब बंदा काम हुन्छा आपब bond dissociation energy बने को के हुता bond लाई break गर्नाक लागे यू जुने energy आपब bond dissociation energy एकदमे काम छा बने यो HI bond जुन्छा यो चारे ब्रेक बहर हुन्छा एसको प्लस आइ माइनस मा फाम हुन्छा चारे ब्रेक हुन्छा तेसेले एसको bond dissociation energy के हुन्छा ते एकदमे काम हुन्छा तेसेले यो सब बंदा बड़ी रियाक्टिव हुन्छा एसको explanation मेले आगारी को पिटियो हुन्छा ते अनुशार पर दे जानुवला अब यह एनुश अब यो खालको reaction मा जेन्रली 3 degree alcohol जुन्छा इस मोर रियाक्टिव देन 2 degree alcohol देन 1 degree alcohol देन methyl alcohol methyl alcohol यो चैंग रियाक्टिविटी को अड़र हुन्छा किन अहले मा एक्स्प्लेण गरने बेला बांचू अब कुने पनी योटा रियाक्टिव देन्स लितिया इसमाच कार्बो केटाइन बांचू intermediate को फर्म मा कार्बो केटाइन बांचू अब 3 degree alcohol देन बांचू अब 3 degree alcohol देन बांचू 2 degree alcohol देन बांचू 1 degree alcohol देन बांचू 1 degree alcohol देन बांचू 1 degree alcohol देको OH गुरूप चैं primary carbon संग लिंक भागो 2 degree alcohol देको योजुन आमरो OH गुरूप चैं secondary carbon संग लिंक भागो 3 degree alcohol देको यो OH गुरूप चैन टर्शरी कार्बन संगा link भागो अब प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी कार्बन अड़ु क्यो मैं लेक्स्प्लेन गरी शाक्याच शो पर्नु परो ठीक चा यो चैन रियाक्टिबिटी को अडर दियो यो चैन रियाक्टिबिटी को अडर हो यो जुन मैले लेख दियाचु यो जुन मैले लेख दियाचु यो मैले अडर अफ यो जुन मैले यो डाइग्राम यो अडर माजुन लेख दियाचु यो चैन क्यों को फिगार हो दा reactivity order of different alcohol reactivity order of different different alcohol reactivity order third degree alcohol more reactive then second degree then first degree then methyl alcohol अब ये इसमेचे आमी के reaction शरू है रूँ है के बहिराच हेरूम या इसके है वित HCl संग रियाक्शन गरूम पहिलया HCl संग रियाक्शन करेर हेरूम आप पहले ये अलकोहल लीनु पड़े मेले एथानौल अलकोहल गरूम नज सब्सक 쪽 C2H5 OH इसर नी लेखना सकँ CH3CH2 OH आशर नी लेखना सकच यह चे आम्रों क्या होता इथानोल हो ETHANOL यहां जुन आम्रों यह OH गुरूप छा यह OH गुरूप चाइं वन डिगरी कार्बन संग लिंक बहा छा तेसेले एसको नाम चे वन डिगरी अलकोहल पनी हो एला हमी वन डिगरी अलकोहल पनी बहां छुम अनि एसमाचे आमी लाव के गरचुम HCl संग एला हमी रियाक्शन गराऊंचुम इन प्रिजेंश ओफ डिहाइडरेटिंग एजेंट टा डिहाइडरेटिंग एजेंट को रूप माहामी जिंक कोलोरायट लेली न सक्छुम अनि एसमाचे प्रोड़क्ट के बन छादा ? CH3 CH2 अनि एसमाचे आही CL गरूप एटाँच होंचा प्लस वाटर निष्की छाँ एसको नाम के हो । कुलोरो, मिथेन इसको नाम हो । इसको नाम के हो । कुलोरो, मिथेन अनि एसमाचे आमी यो एन्ध्रस, जिंक, कुलोरा परनूपर देना, अरु केसमा कुणे कुणे बेला, हैले माई है, SI को केसमा, HCl को केसमा नो गरेनी हुन छा, कि नेके उनियारो बरी रियाक्टिव हुन छा, HCl बन देछु, यो हामी याँ HCl को केसमा, याँचे माँ के भन्ना कई राचु बने, यो जुन हामी ले एन हाइड् यह ज Means हें प्राम्री रा सेकेंड्री अल्कोहल्वि dese तेश को चैस रेश्पिकेटीवि श्यूनि ऐंव् प्रायम्री रा सेकेंड्री अल्कोहल्रे यकार्णेश्य। तेसे लिए प्राइमरी अल्कोहलो वन डेगडी अल्कोहलो एसको जुन कार्बोकेटाइन बन्छा योचे एस तो बन्छा CS3, CS2 प्लस यो तेती एस्टेबल हो दैने तेसे लिए एसमा चाएं हामिले एन्हाइड्रस जिंग कुलोराइड यूज गर्छुम योचे डियाइड्रेटिंग एजेंट को रूप माई यूज गर्छुम यदि तपहें तर्सवरी अल्कोहली नुँ हुन्छा बाने यो एन्हाइड्रस जिंग कुलोराइड यूज न गर्दानी हुन्छ किन तर्सरी अल्कोहल मा स्थिरी डिग्री कार्भो क्याटायन बन सेैंट यूज डियाड्रस जिंग ऐंका यह उज भण कें धुन थर्डड़ी अल्कोहल युदी तपाइँ HCl संग रियाक्शन गरनुँछा युदी बेला तपाइँ युदी युज न गर्दानी हुंछा रियाक्शन आफ़ै हुंछा किना कि 3 degree alcohol बढ़ जुन आमरो कार्बो केटाइन बढ़ चाहिए 3 degree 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 कार्बो केटाइन तेसेले योग केस माँ ZNCl2 यूज न गर्दानी उन्चा एजो क्याटालिस्ट को फर्म माँ यह कुरू माँगी बन दे थे HCl बने रे मिश्टेक गरे छुँ ठीक छा ZNCl2 को प्रिजेंस कुन बेला राखने ता यदि प्राइमडी रा सेकेंडरी अल्कोहल छा बने यदि 1 डिगडी अन 2 डिगडी अल्कोहल छा बने तेती बेला चाई एन हाइड्रस ZNCl2 राखनू यदि थर्ड डिगडी अल्कोहल छा बने यदि थर्ड डिगडी अल्कोहल यदि लिनू बाहा छा बने न राखदानी हुनच येति थर्ड डिगरी अल्कोहल लिनु भाच होगने ZNCl2 ZNCl2 एन्हाइड्रस ZNCl2 न राखदानी उन्छ किना कि यो थर्ड डिगरी कार्बोकेटाइन या गड़ा फर्मेशन उन्छ जुन चैन बड़ी एस्टेबल उन्छ ठीक चा इसके एक्जाम्पल अब लिम मा बुजाऊंचु यो बुजदाई गार टिपदाई गार एक्जाम्पल अब मा थर्ड डिगरी अल्कोहल लिन्छु यो लिये माईले स्यम माथिगोखेश CS3 CS3 रहा माईले OH लिये यो मेरो थर्ड डिगरी अल्कोहलो येस्वा माईले HCl एटाच गरे अब ZNCl2 नोराखदानी हुँँच यहां बड़ के हुँँच थर्ड डिगरी कार्बन मा CL गुरूप लाउनुश अनि H र वह मिले रा वाटर बनाऊच यो बाई CS3 यो बाई CS3 माथि बाई CS3 अनि यहां चे के अटाच बाई ता CL गुरूप एटाच पर अनि यहां चे पानी निश्क्यों अब यहर नुश एसको नाम चे जह उचा तो कॉमन नेमिंग के च्छा यो कुन डिगरी कार्बन हुँच थर्ड डिगरी कार्बन हुच थर्ड डिगरी कार्बन मा कुलोरीन एटम एटाच छा तो कॉमन नेम चे जह उच्छा थर्ड डिगरी का लागे टर्ट बनने वर्ड यूज गरनू पर छा मैले यो सबई कुरारू बताइश सग्या छो पहलागो वीडियो में तो कॉमन चे बार्ट ब्यूटाइल ब्यूटाइल की ने यूज गरे चारोडा कार्बन चा एक दू तीन चा चारोडा कार्बन चा तेसेले ब्यूटाइल आनि हालोजन एटम कुन चा तो कुलोरीन को एटम तेसेले टर्शरी ब्यूटाइल कुलोराइडेश को नामब इसको नाम के भायो, Tertiary Butyl chloride इसको नाम भायो, यह म बने दिन चुन ठीक्छो भस इसमा ZNCl2 गो प्रेजेंच न राकदानी होंचा यह जा ज़की होता, Tertiary Butyl chloride कुन बड़ा बनेया होंचा 3D अलकोहल बड़ा बनेया हो, इसको नाम के भायो, Tertiary Butyl Alcohol इसको नाम के भायो अबालिसों साहलो है मेखेड़र化algário- cảmूule चाहलो. ह्वनीतों साहलो. आदों चाहलो है सीक्षालनाह्गात्यात्याक्शिंद. लिटरल कॉंख H2SO4 वाइल सेकेंडरी एंड टर्शारी अल्कोहल डू नाट यदि प्राइमरी अल्कोहल लाइता पाई HbR संग रियाक्षन गराउन उन्छा वने तेहां पाईलाई H2SO4 को प्रिजेंस राखनू परने उन्छा थोरे मात्रामा लिटरल मात्रामा थोरे मात्रामा H2SO4 को प्रिजेंस राखनू परने उन्छा तरा प्राइमरी अल्कोहल मा मात्रे तरा प्राइमरी अल्कोहल लिनुस CH3, CH2 यो OH बाय। इथानोल बाय। यो 1डिगरी अल्कोहल हो की न ओएच गुरूब चैहेर नुस यां कति डिगरी कार्बन संगल लिंग चा, 1डिगरी कार्बन संगल लिंग चा तेसे ले यो चैए कि बायो तो 1डिगरी अल्कोहल बायो एसको नामचे इथानोल हो एसको नामचे इथानोल हो यहलाई चाहिए तपाई येदी HBR संग रियाक्शन गराणूँँछ वने येसमा चाहिए कॉंक H2SO4 लितल मात्रा में यूज़ गरनूँँछ आज रियेजेंट अनि यो HBR चाहिए तपाई 48% कंसंट्रेशन येसको यूज़ गरना सकनूँछ येदी राखनू बाए बाने तपाई येको प्रोड़क्ट के बाँछ बाने CS3, CS2, BR ब्रोमो इथेन बाँछ आलकाईलहलाइड बाँछ र बाइप्रोड़क्ट वाटर पनी निश्कीन चाँ यो जुन कंपाउंड बाने यो एशको नाम के होता ब्रोमो इथेन बाए यो एशको आईउपेसी नाम बाए कमन नेम एशको के लेखना सकीन चाँ इठाईल ब्रोमाइड यो चाँ एशको कमन नेमिंग बाएव र माठीके चाँ एशको आईउपेसी नेमिंग बाहएव ठीक छा किना कि यो चाँ माले किना कौंक S2SOfer यूज गरे किना कि कौंक S2SOfer के ओदा ઍલેસે પરેમરીલ્વી આંર્લીસ નની ⟨હીફ્લો બશ્ભીચ પરુસિક સેચન્ડ ડીકડ્રી यूज आमी गरदेनों, यूज नो गरदानी हुँँछ, किनकी यो हाईडरेटिंग एजेंट यूज नो गरदानी हुँछ हाईडरेटिंग एजेंट हामी कॉंक S2SO4, ZNCl2 लाई आईडरेटिंग एजेंट को रूप माई यूज गरचुम अब मा 3rd degree अल्कोल लीँचु, यूज जी यूज laughing in thotness ral, यूज नो गरदानी हुज कंसंट्रेशन सोलूचन संगा रियाक्ट करना खोजी राचु अब यो महिले थर्ड डिगरी अलको हलो यो थर्ड डिगरी थर्ड डिगरी अलको हलो एसको साइन्टिफिक नेम येदी लेखनून चा बने लंगेश्चेंज स्ञेक्ट करोश लंगेश्चेंज स्टेलेक्ट गरदा खेरी वान रड़ टु रडो थ्री टू नंबरमा मिथाइल गुरूप छुआ रड़ टू नंबरमा ओछ गुरूप छुआ टैसको stupid lin 2-mk बायो, 2-methyl, 2-methyl, prop, prop, propanol, 2-methyl, prop, एक्षिन, P-R-O, P-A-N, prop, 2-ol हामियला लेक्षुम। सिंगल-सिंगल बोन्ड बायरे, यो तीन ओडा कार्वन बायरे मेंचीन मा आमियला प्रोप यूज गरीम। रा सिंगल-सिंगल बोन्ड यूज बायरे, हामिया, A-N-E यूज गर्छुम। बास्तमा, A-N-E रा O-H को कारण ले हामियले फ्रण्चनल को लास्तमा, A-L लगाउनु पर छा। अब दुइटे यो, अब एलाई येदी लेखने वह बने एसरी आमियले लेख्छुम। P-R-O-P-A-N-E-O-L तर दुइटा भवेल, एकट हमा आमियले लेखना, भवेल बनेको, A-E-I-O-U हो, लेखना सक देनो, तेसे ले एलाई चे आमियले के गर्छुम। तेसे ले यो, E-लाई आमिया बरके गर्छुम। हाटाई दिन छुम। नेमिंग करने वेला। तेसे ले एसको नाम बायो, P-R-O-P-A-N-E हटी शक्यो। आनि यो, O-L बने, जुन यो, O-L बने, O-L stands for O-H, यो कती नमर पोजिशन मा च्छुम। तेसे ले 2-L लेख्छुम। प्रोपा-N-O-L ठीक्छु। अब नमेनक्लेचर लेखने वेला आम एसर नी लेखना शक्नूंछ। आथवा तमेले एला एसर नी लेखना शक्नूंछ। टू मिधायल, टू मिधायल, टू पोजिशन मा ओल्छु। टूले अगारे जेकनूष प्रोपा-N-O-L लेखना शक्नूंछ। योचे मैले यो के बताया वाने? योचे मैले रूल बताया दिये, कसरी नेमिंग लेखना सागेंच। योचे सबे आयू-PSC को नोमेनक्लेचर अरुको रूलो दुषडा बहले छंगे आवने, ओटाले हटाया दिने ठीकषा? ये थोड़ डिगड़ी अल्कॉल लियर यो रियाक्शन गरनो हुँँछ। योडिए टिगरी अल्कोल लियर यो रियाक्शन गरनो हुँँछ। यहाइड़ेटिंग एजन्ट चाहिँदे नो यो मेट दीन्छु नेमिंग अरु शिकाउनक लागी मोलेख्षु यो नोट गर देगा नोला कॉपी में यो चाइन्छा पच्छी अब अच्छे हामें रियक्शन गर दाखेरी आमरो प्रोड़क्ट के बन्छा था ओएच लाए हटाउनूस तेसको ठामर ब्यार लगाउनूस CH3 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 आणि याँचा के लाउनूस ब्यार लाउनूस र बाइप्रोड़क्ट के बन्छा था आमरो वाटर बन्छा र इसको नेमिंग के बायो टू ब्रोमो टू ब्रोमो टू मिथाईल तीनोडा कार बन्छा तेसले प्रोपेन टू ब्रोमो टू मिथाईल कसरी बायो यो आमरो लंगेस टेनलाई सेलेक्ट गरनूस यो मेरो लंगेस टेन बायो र इसमा नेमिंग गरनूस यो वन नमर कारवन यो टू नमर कारवन यो टू नमर कारवन र तीन नमर कारवन र टू नमर कारवन मा एटा CH3 र अरको ब्यार ग अबामOh.2 with 2.00 alcohol रिक्शामनिः, click on CH लिंख्याद़ chrom एक्जाम्पल गरूँ मानूम् यो मेरो योटा 2 degree alcohol CH 3 CH 3 CH 3 CH 3 CH 3 YAH 2 degree alcohol किने हो? किनना कि OH group जुन छा 2 degree carbon संगा लिंक बाता 2 degree carbon किनन हो? किनना कि यो carbon संगा द्विटा कार्वन संग लिंक भाँचा तेचाहिले अब इसमा चाहिए री एजन्ट यूज गर्नूँश एच बियार डियारेटिंग एजन्ट लिनू पर देने अब क्ये गर्नूश याँ बर ओच लाए हटावनूश एशको ठामा बियार लाओनूश च्छी याँ फेडिश च्छी बायो याँ चैए बियार गुरूप एटाच बायो रा बाय प्रोडक्ट के निश्किन चाथा वाटर निश्किन चाथा रा इसको नाम के हो लभनूश यो जुन कमपाउंट बनियो वाटर को नाम तो सबे ले था चा वाटर को नाम सबे ले था चा एच टूओ बन चा यो कमपाउंट को नाम के हो मेंचेन एशरी सेलेक्ट गर्नूश यो मेंचेन सेलेक्ट गर्नूश यो मेंचेन सेलेक्ट गर्नूश आईउपेसी नो मेंकले चर गर नक लागी यो मेंचेन मले इसलिक्ट गरे ठीक्चा ओर नेमिंग गर नूश बान टुटी के नमर मरा हामरों ब्रोमो गुडूँप ठाथ इसको नाम बजु ए टूपॉमो प्रोफेन त्या इसको नाम के बजुद टू ब्रोमो प्रोपेन, प्रोपेन कीन, कीन किती नोड़ा कारवन छते सेले, इसको नामबयो टू ब्रोमो प्रोपेन, टा बाय प्रोडक्ट वार्टर निश्कीन छा, यो रियाक्शन जुन हामले हेरीम, यो सबय चैंके को रियाक्शन थियो ता, HBR सांगा को रियाक्शन थियो, आब चाहिं हमी हेर चूं, with HI, हाब HI सांगा रियाक्शन हेर चूं, अब जुन हामरो यो HI छा, यो सब बन्ता बड़ी रियाक्टिव हुन्छा, मैं ले ओडर लेख दिया थे, HI is more reactive, HI is more reactive than HBR, HBR is more reactive than HCL, यो अडर मैं लेख दिया थे, साइद इसमा लेख दिया चूं कि, औरको स्लाइट मां मैं लेख दिया चूं, जो यो अडर मैं लेख दिय चूं कोईला हा, यो HI चाहिं के हुन्छा तो बड़ी रियाक्टिव हुन्छा, यो बड़ी रियाक्टिव भगो कारणले गर दाखे दिया चूं कि, यो हामी, 1st degree alcohol, 2nd degree alcohol लेख, 3rd degree alcohol लेख, कुने मां पानी, dehydrating agent यूज़गरनू पर दाइना, किना बने, यो HI धेरे रियाक् AYजेंट युस न गरेनी यहां वार पानी निसकीन छा, वातर निसकीन छा अभर्ड़िश्ट करेंगे शाचेंठ काम करने रभान में हई छा यहां सक्था क्या हो !! HI is मस्ट्री रियक्टिग हलोजन Arist यहां रियक्शिट्स does not require any catalyst यो कुरा यान लेखना सक्छो यो कुरा यान लेखना सक्छो note बने रहा note बने रहा h i is h i is the most reactive h i is the most reactive halogen acid so so the reaction so the reaction with this does not require any catalyst so primary degree alcohol मानी कुनेपनी आजोटेका घूटेका सक्छाम नैच कोहस क्जान हो च और अलकोहल Iowa हो एचेपनी काता अलकोहल हटो एसको नाम हो त सक्छामिखनी च राय हो वन डिग्री AoL इसको नाम हो एथानोल राय हो दिग्री AoL इच माचाय माईले के गरेता यलाएचे एचाय संगा रियाक्चन गर नखो देचु पुने बनी काटालिस्ट चाहे देना डियाईरेटिंग एजेन्ट जैडेण सियल टू आथवा कंकेस क्यो शोफर कुने यूज गरनू पर देनेस्ट सिंपली यो दुटे मिक्स्टर ला हीट करनूँश के बंद दिन्छ शी टू एच पाइब सांगा आई अटाच बही दिन्छ रो योटा वाटर मोलीकुल बाय प्रोटक्ट निश्किन्छ रो योजुन कंपाउंड बन्यो एशको नाम के हो था आयोडो इथेन हो यो आयोडो इ कि दो हो चिन्द दिन्द भाटाच भाटाच्ङ at अब ऑल्को रियाक्चिन बहें यकित्थेन्थेन्हिρ मोन्यों ब्सक्षांद में युक्द भाटाच बंजेन्ज हें अब अल्कोहल अभाल्यों को भी नुमित्थेन्नलीयोति अथ्यू। ये नम्मर मा आम ले क्ये पर्या थिम मेकानिजम परे रह ये नम्मर मा चाहिं यो मेकानिजम परी शागे पाछी अल्कोहल को अल्कोहल बरा चाहिं बनाओनक हो जा थिम या फ्रम अल्कोहल अल्कोहल बरा चाहिं गरआए हो अल्कोहलाइ घालूजन आसिड संगा र्याक्षन गर॥ा आबाचिया आमें वी नमर में के गर गर अब जम टेए अल्कोहलाइ फॉसफोरलाइड संगा 서 गरौजू नुचन तो दॉसफोरलाइड अल्कोहलाइड ऑल्कारोल сосफॉरलाइड ड्लीकार८ 001 को मचन 5000 PHOS, PHOS, peak HO, R-O-U-Sॐagus, फोस्फपोरस हेलाइडसॐ फोस्फपोरस हेलाइडस मतलब आमि PX5 आथवा PX3 लेना सक्षॐुमौ अब एक्स टा हैलो जानो, सो PCL5, PCL3, PBR5, PBR3 जे निली न सकनोंच, अनि एसरी आमी गर न सक्छूं, अनि एसरी गर यो बने के उन्छा था हमरो फेरी अलकाइल हैलाइट्स को फर्मेशन उन्छा, तेवटा एक्वेशन लेख्यों, यो आर ओ एच बायो, यो हमरो अलकोहल ब यो एलाइमा, फॉस्फोरस-pentachloride, PC Player 5 को नाम के हो, फॉस्फोरस-pentachloride, मा लेख दीनस और नाम, इसको नाम हो, फॉस्फोरस-pentachloride एशको नाम हो, यो दुटे मिक्स्टर ले जब हीट गर नूँँछा तपाइं तपाइंको RCl, अलकाइल हलाइड बनचा योटा POCl3 बाइप्रोडक्ट र अरको चैं HCl बनचा, यो तीन वड़ा कमपाउंड बनचा यो जुन यो POCl3 जुन बनचा POCl3, इसको नामो Phosphorus Oxychloride, इसको नामो Phosphorus Oxychloride, तब ले नाम याद चाहिने बने के चाहिने POCl3 लेखदा हूंचा, तरह मेन मेन कमपाउंड को नाम लेखनू पर यो यो RCl को नाम के हो, योचे हामरो अलकाइल हलाइड हो, योचे आमी बनाई राचूं, अलकाइल हलाइड हो, ठीक चाहिने अब ये रियाक्शन गरे रहर नूशिया, फोड़ एक्जाम्पल ये रियाक्शन आमी हेरूं मेले के लिए C2H5OH लिए, यो बने घामरो इथानोल हो, इसमाचे मेले PCL5 संगा रियाक्शन गराए, येसमाचे मेले PCL5 संगा रियाक्शन गराए, मेरो प्रोड़क्ट बन्छा C2H5Cl ये मेले रियाक्शन गराए, ये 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 रियाक्श एखनेत्व रियाक्षन प्रीजन्श मा हात अलेको analyzed मँए रियाक्षन लेक दिन्शु शापज अलकोहल गाल हृंकता अलेको रियाक्षन रबाई प्रोड़क्ट के बन्छा दा S3PO3, इसको नाम हो Phosphoros Acid Ami बन्छुम्, इसको नाम के हो दा Phosphoros Acid Ami बन्छुम् अब यू रियाक्षण से बैलेंस करुअ यहां हाइड्रोजन 3 उर छसली इसको अगारी मुआ यहां 3 लेखनू परू, हाइड्रोजन बैलेंस पायो यहां कुलोरीन पनी 3 उरा छसली किलोरीन बैलेंस पायो तीन ओड आलकाली गुरूप तीन ओड आलकाली गुरूप यो सब केवो दा बैलेंस भाएं यह दी बैलेंस नी गरनू पर सब लेवला रियाक्शन चरू लाएं ठीक छा यह चे हामरो फॉस्फोरस हेलाइड संग को हामरो केच्यो दा रियाक्शन थियो अब इसके एग्जाम् छरू मा लेख दीन छू फॉस्फोरस हेलाइड समा पीसियल 5 पीसियल 3 अरूंच अजय एग्जाम्पल लेकूं इसको अजय एग्जाम्पल छरू लेकूं जस्ते ही C2H5OH लिनु भायो आणि एसमा चाइँ PCl3 लेला रियाक्शन गरनु भायो हीट गरनु भायो तो C2H5Cl बन्छ तर लास्ट मा फॉस्फोरस एसिट बनी बन्छ एज 3PO3 रियाक्शन ले बैलेंस गर दीनुष यानी 3 लेक्शन यानी 3 लेक्शन योनी बैलेंस भायो अरूंच दको एक्जान्पला ली नुषु, माही ले मिठानол ली है यानी बन्देअगा गारी कुन्नाहा मीमिलि लेक्शन यो इथानल हो योotional rather c21 अब चाइं मा मिधानोल ली देशु, CH3OH लाइ, फेरी PBR3 संगरी आक्षन गराउनूस, फेरी हीट गरनूस, हामे PCl3 ली नसक्छूम, PBR3 ली नसक्छूम, PBR3 ली नसक्छूम, PI3 ली नसक्छूम, खाली एत्ती गरनू पर, यो PX3 जुन छानी, X को ठामा, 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 X को ठ रियेजेंट अरू chemistry मा याद गरनू परेंचु कुन रियाक्षिन मा कुन रियेजेंट अरू यूज गरनू परेंचु इस्पेसिफिक उन छा रियेजेंट अरू यला यदि हामी red phosphorus रू ब्रोमीन को प्रिजेंच मा यदि हामी हिट गर चुम बने तामरू के बन्च था तीन ओ रोमाइड रो H3PO3 Phosphorus Acid बन्छा यहाँ पनी तीनोडा मोलिक्यूल लिनुश ठीक्चा बुजदेवनुश रियक्षन अब आमी यही यही मिथानोल लाई योधा हम्रो मिथानोल हो नी M E T H A N O L यह हम्रो मिथानोल हो अब यही मिथानोल लाई CS3OH लाई PI3 संगा रियक्षन गर्नुश फोस्फोरस ट्राय आयोडाइड संगा रियक्षन गर्नुश तरह फेडि यहाँ रेड फोस्फोरस लिनुश रा आयोडीन चे पास गर्नुश I2 चे पास गर्नुश डाय अटोमिको फर्मा होंच तेसेले I2, Br2 आमी बनी रांचुम I2, Br2, Cl2, F2 सब डायेटोमिको फर्मा होंच याणि प्रोडक्ट के बनच दो CS3I बनच रा H3 PO3 फोस्फोरस एसीड बनच तीन अडा मोलीक्यूल एतानी बनच । घळेशन् यूजञा रहां था मिले रिएजेंट यूजगर रहां इसको कामी कैं अले चाइँ आवा यो रियाक्षण घरने वेल आència हामिलाई PI3 रा PBR3 को रिक्वाइर्मेंट हुँँचा रा यो जुन कमपाउंड छा फोस्फोरस ट्राइब्रोमाईट रा फोस्फोरस ट्राइओडाईट यो चाहिए एक दमें अनस्टेबल हुँँचा यो चाहिए के हुँचा दा अनस्टेबल हुँदाई ना त्यिसे ले जून बेला हामी रियाक्षण गर देछुम ते ई बेलाई एलाई बनाउनों पर ने हुँँचा इनसी टू में बनाउनों पर ने हुँचा इनसी 2 मतलव जुन साइट में अथभा इनसी 2 पा सिटू में हुँछ जून भेसल मा तभ सजंट गराऊं तेही रियाक्षन मा एलाई at the same instant बनावनू पर्णे हुँँछा जुन बेलाचे इसको यूज हामी गर छुम तेही ले रेड फोस्फोरस रेड फोस्फोरस रा बी आटू को प्रिजेंस मा रेड फोस्फोरस रा बी आटू को प्रिजेंस मा के बन्छा दा पी बी आर थ्री बन्छा इसको प्रिजेंस मा यो बन्छा रा इसको प्रिजेंस मा के बन्छा दा पी आई थ्री बन्छा तेही य एक्शन विद थायो नाइल थायो नाइल कुलुराइड थायो नाइल कुलुराइड को फार्मुला वननुसता थाचो ता में अरले थायो नाइल कुलुराइड को फार्मुला एसको फार्मुला आउंच SOCl2 एसको फार्मुला आउंच SOCl2 SOCl2 ले हामी थायोनायल क्लूराइड बन्छुम् अब जब हामी अल्कोहल लाए थायोनायल क्लूराइड संग रियाक्शन गराऊंछुम् इन प्रिजेंच पाइडिडिन त्यों बेलानी हामरो के बन दिन छाद अल्काइल हलाइड को फर्मेशन हुन्छ अब हेर नूश एक्जाम्पल याम मा लेख दिन छुम् मा अल्कोहल लिए यो आर ओएच मेरो अल्कोहलो एलाय मा एसोसील टू थायोनायल क्लूराइड संग रियाक्शन गराऊं देछुम् रियेजेंट मेले पाइडिडिन पाइडिन लाए रियेजेंट को फर्मा यूज गरे अलकाइल हलाइड बन छा आर सील क्लूरो अलकाइल अलकाइल क्लूराइड बन शक्नूंछ यो जेंडरल मा लेख देछु रा बाइप्रोडक्ट सलफर डायोक्साइड ग्यास रिलीज आउट हुन्छ यो यो रियाक्शन पनी इमपोर्टेन छा अब यो टामा आर को ठामा सबुझ माले इथाईल गुरूप राख्चू C2H5 OH राखे यो एलाए मा SOCl2 संगा रियाक्शन गरे रियेजेंट माले सेम राखे पाइडिरिन के बाई दिन छा या यो C2H5 संगा CL गरूप लिंक बाई दिन छा C2H5Cl बन छा C2H5 C2H5Cl बन यो प्लस SO2 सल्फर डायोक्साइड ग्यास रिलीज बायो प्लस HCl को फर्मेशन बायो अब यो रियाक्शन जुन छा आमरो एक्शन आफ अलकोहल वित थायो नायल कुल राइड यह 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 य बैप्रोडक्ट मां योटा सलफ़डायोकसाइड बन्याच दोटा है सिल ग्याच सील ग्याच बन्याच अब कि अप्वाड मतलब गैज तो ग्याच सेस्टेट मा थो अप्वाड थेगोषो तिसको लागी तो प्याच सिंबल यूज हुँँँँच अब एचोटूर है अलकाइल कलोराइड जो नामी पाउचूम तो प्योर फर्म मा पाउचूम तेसे ले एलाइचे हामी best method of preparation of alkyl chloride ली ना सक्चूम योजन मेले reaction लेके action with thionyl chloride एलाइचे हामी के बनना सक्चूम तो best method of preparation of योजन माथी को reaction हो so this method is the best method of preparation of alkyl chloride so this is the best method of preparation of alkyl chloride alkyl chloride को होयो किना कि SOCl2 बड़ क्लोरीन गुरूप तेया बर निश्किन छ alkyl chloride किना कि alkyl chloride जुन आमी यो बनाऊचूम यो प्योर फर्म मा अप्टेंड होंच किना इस तो आमी बनाऊ किना कि यो प्योर फर्म मा अप्टेंड होंच र अरू जुन हाम्रो छ त्यो SO2 रा HCl यो ग्यास फर्म मा इमिट पगो कारन ले गर दाखेरी यो उरेड जान छ ठीक छो यो चेहीं यो वीडियो मा आचा हामी एतिने गरूम अनि एस पची का कुड़ा आरू एस पची का जुन आमरो रियाक्शन सरूंच तो आमी नेक्स्ट वीडियो मा गर छूम अनि यो चेह आमरो हालो अलकेन एन हालो एडिन्स को पार्ट नमबर फाइब हो सबै पार्ट यो बंदा अगारी 4 लड़ा पार्ट अपलोड वही सक्या छ तो सबै पार्ट पर्धि जाननू होला अनि यो चेनल लाई सब्सक्राइब गरनो भाषाईने बने सब्सक्राइब गरनोंस आफनों केर गरनोंस एति बंदै हुस धन्यवाद जैनेवाल